वस्तिक कश्मीर के गांदरबल जिले के फ्राव हाकनार गुंड इलाके में CRPF 118 बटालियन की जानिब से एक मुफुत तिभी केंप का इनिकाद अमल में लाया गया तिभी केंप में फ्राव हाकनार और मुलहका इलाका जाद से तालुक रखने वाले दरजनू लोगों ने तिभी खिदमाद हासल की तिभी केंप में माहिर डाक्टरों ने मरीजों का मुईना करने की इलावा इने अदवियाद भी मुफुत फराहिम की मुकामी बाशंदों ने फ्राव हाकनार गुण इलाके में मुनकित किये गए केंप के हवाले से सियार पियाफ की सताईश करते हुए मुस्तक बिल में भी इस तरह के मजीद केंप के इनकाद की उमेद जाहिर की उन्हुने कहा कि कैंप में माहिरी डाक्टरों ने बारिक बनी से मरीज़ों का मौइना किया जबकि सीयार पियाफ की जानिव से अदवियाद भी मुफुत तक्सीम की गई CRPF के एक आफिसर ने बताया कि सिविक एक्षिन प्रोग्राम के तहत फ्राव हकनार में मेडिकल केम्प का इनकाद किया गया जबकि इसे काबल भी कई दूर दराज इलाकों में तिबी सहुलियात के फगदान के पेश नजर इस तरह के केम्प का इनकाद किया जा चुका है उन्होंने कहा कि CRPF अवाम की हिफाज़त के साथ साथ इन्हें सहुलियात पहुचाने के लिए भी पुराजम है और इसी जजबे के तहट मुफद टिबी केम्प का इनकाद अमल में लाया गया है और दूर इसे केम्प के लिए बहुत अच्छे फ्री में दूआई दिये रहे है जो ऐसा बैद में होना चाहिए कि ऐसी केम्प लगनी चाहिए ऐसा कदम होना चाहिए आवाम के लिए कि ये बहुत बहुत बैतरी इन्हें कदम उठाया है मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ CRPF वालों से कि CSU साब ने यहां केम्प लगाई है ये लोगों ने बहुत इससे आराम से दवाई ले ली बहुत फाइदा हुआ बुड़े बुजर्ग और जवान जोटे बचे लड़ी जो भी लोग थे हैं उन्हें बहुत अच्छी तरीका से यहां से दवाई ली में यह मैं शुक्रिया करता हूँ और इस्तिता करता हूँ इन से कि यह हर किसी गाउं में लगना चाहिए और हर गरीब अवाम को आराम आ जाएगा और गरीब अवाम को फाइदा हो जाएगा है यह हर किसी गाउं में लगना चाहिए यह बेहतरी इन कांपाय बेहतरी